नमस्कार दोस्तों, कैसे हो? सब ठीक है? हम तो ठंडी के मज़े ले रहे हैं। दोस्तों, आप एक यूट्यूबर हो और अपना वीडियो बनाते हो किसी भी टॉपिक पे, चाहे कोई सा भी टॉपिक हो, अपने रूम में ही बनाते हो अधिक से अधिक, और अपने रूम में ही वीडियो बना बना के बोर हो गए, जैसा कि ये मेरे पीछे पर्दा लगा हुआ है, ऐसा पर्दा लगा लगा के। तो दोस्तों, आपको इस पर्दे को रिन्यू करना मतलब कि इसको हटाना है, background में लेना है, तो वो कैसा लेंगे? जैसे कि मान लीजिए आपको आज वीडियो बनाया है यही रूम में और आपको इसका background देना है किसी गार्डन का या पहाड़ी का या कोई बिल्डिंग का, तो उसको हम रिन्यू करेंगे। तो दोस्तों, कैसा किया जाएगा वो हम आज आपको बताएंगे। तो दोस्तों, आपको वीडियो बनाना है चाहे हर रोज़ की तरह, जैसे भी आप वीडियो बनाते हैं हर रोज़ और डेली बनाते हो, चाहे वो कोई सा भी टॉपिक हो, उस टॉपिक पे वीडियो बनाते हो, तो वही वीडियो आपको अपने रूम में ही बनाना है। ऐसा पर्दा लगा के ही है, सिर्फ आपको इसको रिन्यू करना है, इस पीछे वाले पर्दे को हटाना है, यानी कि रिन्यू करना है, और इसके पीछे आपको एक background देना है अच्छा सा, वो चाहे किसी गार्डन का हो या फिर कोई अच्छा सा हरियाली हो या फिर अपना कोई बिल्डिंग का हो या, या रोड का हो, जैसा आप चाहो ऐसा background दे सकते हो। तो उसके लिए ही आज हम इस वीडियो को पूरा देखेंगे और सीखेंगे क्या है। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक कर देने का और चैनल को सब्सक्राइब कर लेने का, ताकि आपको इसी प्रकार की आगे भी वीडियो मिलती रहेगी। तो दोस्तों, चलिए चलते हैं अपने kinemaster की मदद लेते हैं और अपना background रिन्यू कैसे करते हैं। तो ठीक, ओके। तो दोस्तों, अभी हम आ गए हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर। यहाँ से हम ले लेते हैं kinemaster. kinemaster ओपन हो गया है। अभी यहाँ से हम प्लस वाले आइकन पे क्लिक करते हैं, यहाँ से ले लेते हैं सोलह पॉइंट नाइन वाला को क्लिक किया। उसके बाद में हम चलते हैं अभी मीडिया में। मीडिया में जाने के बाद में हम यहाँ से ले लेते हैं ये वाला background. हमारे पास यही वाला है, केले वाला, तो हमने ये ले लिया। अब इसको हम बड़ा कर लेते हैं, स्क्रॉल कर लेते हैं। स्क्रॉल कर लिया है हमने, जितना चाहिए उतना आप ले सकते हो। तो उसके बाद में हम इसको ओके कर देते हैं। ओके करने के बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ लेयर वाले ऑप्शन पे नहीं जाएंगे, फिर से एक बार क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में हम इसको ये वाला यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्रॉप वाले पे, क्रॉप वाले के ऊपर क्लिक करेंगे फिर से।
ये हमने इसको दोनों एक साइज में हो गया है। अब इसको साइज कर में ले लेते हैं। तो आप जैसा चाहो वैसा साइज में ले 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 लीजिएगा। तो हमने इस प्रकार से इसको साइज में ले लिया है। तो चलिए ठीक है, वो भी इसको ओके कर देते हैं। ओके करने के बाद में फिर जाएंगे हम लेयर में। लेयर में जाने के बाद में फिर जाएंगे मीडिया में। मीडिया में जाने के बाद में हम यहाँ से जो वीडियो रिकॉर्डिंग किया है वो वीडियो ले लेते हैं। तो मैं ये वाला वीडियो ले लेता हूँ। अब इसको क्या करेंगे, हम थोड़ा इसको साइज में कर लेंगे बरोबर। तो ये साइज में हो गया है। फिर उसको ओके कर देंगे। फिर जाएंगे हम वीडियो पे। वीडियो पे जाने के बाद में फिर इसको स्क्रॉल करेंगे। यहाँ देखिए आ गया क्रोमा की। तो आप क्रोमा की आ गया है, इसको इनेबल कर लेंगे, ऑन कर देंगे। अब देखिए ये यहाँ से इस प्रकार से आ गया है। तो इसको हम साइज में कर लेते हैं। ये देखिए आ गया है। जो पर्दा लगा हुआ था वो हट गया है और पीछे वाला जो background है केले वाला वो आ गया है। तो हम इसको सेट कर लेते हैं। चलिए आपको जैसा सेट करना है आप अच्छी तरह से सेट कर लीजिएगा। हमारे से थोड़ा बराबर सेट नहीं हो रहा है, यानी कि आप अच्छे से सेट कर लीजिए। और उसके बाद में हम ओके करते हैं। ओके करने के बाद में इसको प्ले करके देखते हैं। देखिए आ गया ना, जो पर्दा था वो हट गया और जो केले वाला पीछे का background आ गया। आप इसके पीछे चाहे कोई सा भी बैक-, background लगा सकते हो, चाहे रोड का हो या बिल्डिंग का हो, किसी गार्डन का हो, किसी का भी आप background ले लगा सकते हो। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा, वीडियो को।